Hello friends, कैसे हैं आप लोग। आज की वीडियो में हम बात करेंगे components of pulp devitalizer. Pulp devitalizer में क्या क्या होता है हम वो देखेंगे, क्या क्या एजेंट होते हैं और उन एजेंट्स के क्या काम होते हैं पल्प डिवाइटलाइजेशन में, उसकी हम बात करेंगे। पिछले वीक एक वीडियो डाली हुई थी कि हम pulp devitalizer को कैसे यूज़ करते हैं, वो वीडियो आप डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक से देख सकते हैं, या फिर इस वीडियो के ऊपर एक आई बटन आएगा, सजेशन आएगा, उसमें भी आप क्लिक करके देख सकते हैं। तो उस वीडियो में आप लोगों ने कंपोनेंट्स इसके पूछे थे, क्या क्या एजेंट्स इसमें होते हैं इसके बारे में पूछा था। तो इसी के बारे में हम आज बात करेंगे और साथ में ये भी देखेंगे कि अगर पीडो पेशेंट में हमें पल्प डिवाइटलाइजेशन यूज़ करना है तो हम कैसे कर सकते हैं। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। मैं हूं डॉक्टर harishankar soni और आप देख रहे हैं easy dentistry. तो चलिए समझते हैं, अलग अलग कंपनीज़ के जो कंपोनेंट्स है वो कुछ डिफरेंट हो सकते हैं, लेकिन जो बेसिक है वो मैं आपको बता देता हूँ। इसके बाद जो पिछले वीडियो में दिखाया था पल्पेक्स, उसके कंपोनेंट्स भी मैं आपको बता दूंगा कि उसमें क्या क्या है। तो पहले इसका बेसिक हम देख लेते हैं। तो जैसा कि इसका नाम है pulp devitalizer, पल्प को डिवाइटल ये करता है, डिवाइटलाइजेशन करता है। तो सबसे पहले एक एजेंट होगा जो पल्प को डिवाइटल करेगा। इसके बाद इसमें एक एजेंट होगा जो पेन को रिलीफ करेगा। इसके बाद एक इंग्रेडिएंट होगा जो एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टी जिसमें होगी, जो एंटी माइक्रोबियल के जैसे एक्ट करेगा। एंड फिर इसमें होगा जो बेसेस होते हैं पेस्ट के, वो इसमें होंगे। चलिए एजेंट्स की बात करते हैं। तो सबसे पहले formaldihyde यूज़ होता है या फिर polyoxy methylene यूज़ होता है। ये एंटीसेप्टिक एजेंट के जैसे काम करता है और पल्प नेक्रोसिस में हेल्प करता है। और पल्प नेक्रोसिस कैसे करता है? प्रोटीन कोगुलेशन के थ्रू ये पल्प को नेक्रोस करता है। तो जो डिवाइटलाइजिंग एजेंट है वो polyoxy methylene या फिर formaldihyde जनरली यूज़ होता है। अब नेक्स्ट कंपोनेंट होगा पेन रिलीफ के लिए। तो जनरली इसमें यूज़ होता है लिग्नोकेन हाइड्रोक्लोराइड। तो लिग्नोकेन जो है वो पेन रिलीफ करता है। जब डिवाइटलाइजेशन की प्रोसीजर चल रही है, प्रोसेस चल रही है, तो पेन को रिलीफ करता है उस समय, तो लिग्नोकेन हाइड्रोक्लोराइड। इसके बाद एंटी माइक्रोबियल एजेंट के जैसे यूज़ होता है eugenol. eugenol इसमें होता है। तो जनरली formaldihyde, लिग्नोकेन हाइड्रोक्लोराइड और इसके बाद eugenol. आर्सेनिक भी पहले पल्प डिवाइटलाइजेशन में यूज़ होता है। कुछ कंपनीज अभी भी आर्सेनिक का यूज़ करती हैं पल्प डिवाइटलाइजेशन के लिए, लेकिन आर्सेनिक जो है ज़्यादा टॉक्सिक है और पल्प टिश्यू के साथ साथ जो पेरियोडोंटल टिश्यूज़ हैं उनको भी वो हार्म पहुंचाता है। तो आर्सेनिक फ्री अगर हो हमारा जो pulp devitalizer है तो ज़्यादा अच्छा है। तो ये तीन कंपोनेंट्स हो गए, formaldihyde, लिग्नोकेन और eugenol. अब आगे देखते हैं, इसके बाद इसमें होता है पेस्ट फॉर्मिंग कंपोनेंट, जो पेस्ट फॉर्म में आता है ये, तो पेस्ट फॉर्मिंग कंपोनेंट इसमें यूज़ होता है। बेस पेस्ट भी हम इसको बोल सकते हैं। और इसके बाद इसमें कलरेंट होते हैं और fillers कुछ होते हैं। तो ये कंपोनेंट्स है, ये एजेंट्स है जो pulp devitalizer में होते हैं। अब मैं आपको पल्पेक्स का कंपोनेंट बता देता हूँ जो पिछले वीडियो में हमने देखा था। तो पल्पेक्स में है formaldihyde liquid, parachlorophenol, polyethylene glycol, amorphous silica and vinyl siloxane. ये कंपोनेंट्स है पल्पेक्स के। और अब हम बात कर लेते हैं कि पीडो पेशेंट में अगर pulp devitalizer यूज़ करने की ज़रूरत पड़ती है तो हम कैसे कर सकते हैं। अगर पीडो पेशेंट में pulp devitalizer हमें यूज़ करना है तो जिंक ऑक्साइड eugenol पेस्ट के साथ मिक्स करके हमें यूज़ करना है। और यूज़ हम कैसे करेंगे, वन रेशो वन में, मतलब कि एक पार्ट हम जिंक ऑक्साइड eugenol का लेंगे और एक पार्ट हम pulp devitalizer का लेंगे। बहुत कम अमाउंट में लेना है और फिर हम इसको यूज़ कर सकते हैं अगर ज़रूरत पड़ती है पीडो पेशेंट में तो। तो इस वीडियो में इतना ही। होपफुली वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव और हेल्पफुल रहा होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को Like कर दें, Share कर दें अपने फ्रेंड्स के साथ और कमेंट सेक्शन में आकर बताएं कि किन टॉपिक पर आप और अधिक वीडियो देखना चाहते हैं। जाने से पहले चैनल को SUBSCRIBE कर लें, BELL-ICON को क्लिक कर लें ताकि वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अब आप easy dentistry को फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। जल्दी मिलेंगे नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you friends.